हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके चैनल bank guru में। दोस्तों, Delhi subordinate service selection board ने मल्टीटास्किंग ऑफिसर के लिए विभिन्न पदों पर भर्ती जारी की है। इस भर्ती की तमाम छोटी और बड़ी जितनी भी मुख्य बातें हैं उन सभी पे आज हम इस वीडियो पे चर्चा करेंगे। तो बहुत ज़्यादा आपका समय ना व्यर्थ करते हुए हम इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम अपने आपके स्क्रीन पे देख सकते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स। इंपॉर्टेंट डेट्स अगर बात करें तो जो नोटिफिकेशन जारी हुआ था वो दो तारीख को जारी हुआ था और जो इसकी ऑनलाइन एप्लीकेशन की डेट है वो है आठ फरवरी 2024, मतलब आठ तारीख से ऑनलाइन जो आवेदन है वो स्टार्ट हो जाएंगे। लास्ट डेट जो रहेगी वो आपकी रहेगी आठ मार्च 2024 की, और उसके बाद जब एक बार आप अप्लाई कर देंगे तो फिर आपको एग्ज़ाम के लिए नोटिफाई किया जाएगा। ठीक है, चलिए बात आगे देख लेते हैं। आगे अगर बात करें वैकेंसी की तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो टोटल जो वैकेंसी है वो पाँच सौ सड़सठ है। ठीक है, पाँच सौ सड़सठ है, और जो जिसमें सबसे ज़्यादा अगर बात की जाए तो वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट में एक सौ चौरानवे पद हैं। यहाँ पे देखिए बोर्ड अक्षरों में लिखा भी है, the maximum number of vacancies have been release for the D triple S B M T S women and child development department which is one ninety four. ठीक है, अब यहाँ पे हम सभी डिपार्टमेंट की देख लेते हैं वैकेंसी और कितनी है। जैसे वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट में एक सौ चौरानवे है, सोशल वेलफेयर में निन्यानवे है, ट्रेनिंग एंड टेक्निकल एजुकेशन में छियासी हैं, प्रिंसिपल अकाउंट ऑफिस में चौंसठ हैं, लेजिस्लेटिव असेंबली सेक्रेटरीट में बत्तीस हैं, चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर में सोलह हैं, Delhi subordinate service selection board में तेरह हैं, directorate of economic and statistics में तेरह हैं, उसी तरह प्लानिंग में तेरह हैं, डायरेक्टरेट ऑफ ट्रेनिंग यूटीसीएस में बारह हैं, लैंड एंड बिल्डिंग में सात हैं, आर्कियोलॉजी में है छः, law justice and legislative affairs में पाँच हैं, डायरेक्टरेट ऑफ ऑडिट में चार हैं, दिल्ली ऑफ आर्काइव्स में तीन हैं। तो टोटल जो आपके पद हैं वो है पाँच सौ सड़सठ। ठीक है, इतने सारे आपके डिपार्टमेंट हो गए। अभी जितने भी डिपार्टमेंट हैं इन सभी में जितनी भी वैकेंसीज निकली हैं इनको डिफरेंट कैटेगरी में डिवाइड किया गया है, वो भी आपके सामने देख सकते हैं। एक दो डिपार्टमेंट का हम बता देते हैं, बाकी आप जिस भी डिपार्टमेंट में ऑनलाइन आवेदन डाल रहे हैं तो उसके हिसाब से आप बात बाकी आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट में अगर देखें तो टोटल एक सौ चौरानवे है। एक सौ चौरानवे में सत्तासी अनरिजर्व के लिए है, ओबीसी के लिए चौंसठ हैं, एससी के लिए चार हैं, एसटी के लिए सोलह हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए तेईस पद सृजित किए गए हैं। उसी तरह अगर हम देखें सोशल वेलफेयर में तो तिरालीस अनरिजर्व के लिए हैं, चौंतीस ओबीसी के लिए, पाँच एससी के लिए, एसटी के लिए आठ हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए नौ हैं और टोटल यहाँ पे निन्यानवे पद हैं। ठीक है, इसी तरह आप बाकी जितने भी डिपार्टमेंट हैं आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा जिसमें भी आप अप्लाई कर रहे हैं, और उस हिसाब से अगर जिस भी रिलेवेंट कैटेगरी में आप बिलोंग करते हैं तो वहाँ पे आप जाकर के ऑनलाइन आवेदन आप भर सकते हैं। टोटल अगर आप देखें तो यहाँ पे अलग अलग डिवाइड भी किया गया है। अन अनरिजर्व के लिए दो सौ तिरपन है, फिर इधर ओबीसी के लिए एक सौ तिरासी है, S C, S T, E W S इन सभी को मिलाकर पाँच सौ सड़सठ पद होते हैं। ठीक है, चलिए अब ऑनलाइन एप्लीकेशन की बात, जैसे हमने शुरुआत में ही आपको बताया था कि जो इसका आवेदन है वो चालू होगा आपका 8 तारीख से, और जो आखिरी तारीख रहेगी वो रहेगी 8 मार्च 2024। मतलब मोटा माटी आप कह सकते हैं कि आपको एक महीने का समय मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए लिखा है कि 8 फरवरी 2024 से आपका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। अब आगे यहाँ पे फीस स्ट्रक्चर देख लेते हैं। जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस जो हमारे आर्थिक रूप से कमज़ोर अभ्यर्थी हैं उनके लिए सौ रुपये फीस रखी गई। इसके अलावा जितनी भी कैटेगरी के अभ्यर्थी हैं उनके लिए कोई फीस यहाँ पे नहीं रखी गई है, ठीक है। चलिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में देख लेते हैं क्या क्या है। यहाँ पे सबसे पहले हम एज देख लेते हैं। एज में अगर आप बात करें तो 8 मार्च 2024 को आपकी उम्र कम से कम 18 वर्ष और अधिक से अधिक 27 वर्ष होनी चाहिए। जब आप डिफरेंट डिपार्टमेंट्स को देखेंगे तो वहाँ पे जो अधिकतम उम्र है वो वहाँ पे कम ज़्यादा भी है। मिनिमम तो 18 साल है ही, लेकिन कई जगह पे कम ज़्यादा भी है जो अपर एज लिमिट है, तो वो चीज़ आप देख लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा जो आपको एज रिलैक्सेशन है वो भी जो आ, सरकार का रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उसके अकॉर्डिंग आपको मिलेगा, तो उसमें परेशान होने की जरूरत नहीं है। और जब आप डिटेल में नोटिफिकेशन देखेंगे तो वहाँ पे आपको चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। हम अभी आपको थोड़ा सा दिखाएंगे अभी जो नोटिफिकेशन रहेगा और आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, तो आपको कहीं बहुत ज़्यादा भटकने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। अब क्वालिफिकेशन देख लेते हैं। तो 8 मार्च 2024 को आपकी जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है वो होनी चाहिए मैट्रिकुलेशन या इक्विवेलेंट फ्रॉम रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड और इंस्टीट्यूट, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पास होने ज़रूरी हैं। अब चलिए सिलेक्शन प्रोसीजर देख लेते हैं। सिलेक्शन प्रोसीजर जो है रहेगा वो तीन चरणों में रहेगा। सबसे पहले computer based tier one exam होगा, वहाँ से आप क्वालिफाई करेंगे तो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और उसके बाद आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, ठीक है। तो ये तीन चरण में आपके एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट किए जाएंगे। चलिए अब एग्ज़ाम पैटर्न भी हम देख लेते हैं। एग्ज़ाम पैटर्न में अगर आप बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं जनरल अवेयरनेस के 40 क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है, और 40 मार्क्स रहेंगे। इसी तरह general intelligence and reasoning ability के 40 question 40 marks, arithmetic and numerical ability के 40 question 40 marks, test of Hindi language and comprehension के 40 question 40 marks, test of English language and comprehension 40 question 40 mark. इन सभी को करने के लिए दो घंटे आपको दिए जाएंगे और मिनिमम क्वालिफिकेशन मार्क्स जो रहेंगे वो आप देख सकते हैं। जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए 40% होने कम से कम आपको पास होना ज़रूरी है। इसी तरह ओबीसी जो कि दिल्ली के रहेंगे उनके लिए 35% है। इसके अलावा एससी, एसटी और पीएचडी मतलब physically handicapped person with disability मतलब जो हमारे दिव्यांगजन हैं उनके लिए 30% रखा गया है, ठीक है। यहाँ पे हम देख लेते हैं, थोड़ा सैलरी भी देख सकते हैं क्या कैसी है सैलरी। अगर आप बात करें तो यहाँ पे देखिए कि मिनिमम अट्ठारह हज़ार रुपये से लेकर के स्टार्ट होगी और आपकी जो अधिकतम है वो छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये तक जाएगी। तो ये कुछ रहा इस मल्टीटास्किंग ऑफिसर के अंतर्गत जितने भी ये डिफरेंट डिपार्टमेंट से में जॉब निकली है उसका ये पूरा हमने आपको मुख्य मुख्य बातें बता दी हैं और आपका एक ओवरव्यू भी हम यहाँ पे आपको देख सकते हैं। देखिए ऑर्गेनाइजेशन जो है वो DSSSB है, मतलब Delhi subordinate service selection board है। पद का नाम है मल्टीटास्किंग स्टाफ मतलब एमटीएस, ठीक है। वैकेंसीज आप देखिए पाँच सौ सड़सठ है, गवर्नमेंट जॉब है ये। ऑनलाइन एप्लीकेशन कर सकते हैं। आठ फरवरी से लेकर के आठ मार्च तक इसको आप भर सकते हैं। अट्ठारह साल से लेकर के सत्ताईस वर्ष के जितने भी अभ्यर्थी हैं वो भर सकते हैं। मिनिमम जो क्वालिफिकेशन है वो दसवीं मांगा गया है, ठीक है। सिलेक्शन प्रोसीजर आप देख सकते हैं, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, document verification, medical examination. Pay level one लगेगा सैलरी में अट्ठारह हज़ार रुपये से लेकर के चालू होगी और छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये मतलब करीब करीब सत्तावन हज़ार रुपये तक जाएगी। जॉब लोकेशन जो रहेगी वो दिल्ली रहेगी और ऑफिशियल वेबसाइट आप इसकी देख सकते हैं। अब हम आपको थोड़ा सा दिखा देते हैं जो डिटेल नोटिफिकेशन है वो यहाँ पे ये है, ठीक है। नोटिफिकेशन जो Delhi subordinate service selection board ने निकाला है वो ये है और यहाँ पे आप इसको डिटेल में देख लीजिएगा। हम आपको कुछ चीज़ें बता देते हैं यहाँ पे, जैसे यहाँ पे एक बार अच्छे से सभी का डिटेल में दिया गया है कि आपका जो भी जितने भी वैकेंसीज है क्या क्या उसके अंतर्गत है, सब कुछ यहाँ पे जैसे देख सकते हैं आप। Department of well women and child development में देखिए पोस्ट का नाम मल्टीटास्किंग स्टाफ है, ठीक है। यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसीज देखिए, यहाँ पे और भी डिटेल में दिया गया है और सब आपका कुछ सब कुछ यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे देखिए जैसे एक्सपीरियंस है, एक्सपीरियंस इसमें कुछ नहीं चाहिए, एजुकेशन क्वालिफिकेशन में दसवीं मांगा गया है, ठीक है। यहाँ पे पे लेवल ही बताया गया है। यहाँ पे एज लिमिट भी अट्ठारह से सत्ताईस वर्ष मांगी गई है, ठीक है। यहाँ पे contractual employee of same department, ये सब कुछ यहाँ पे दिया गया है। इसी तरह आप जब दूसरा देखेंगे डिपार्टमेंट ऑफ सोशल वेलफेयर देखेंगे तो यहाँ पे आपका अट्ठारह से सत्ताईस वर्ष है। इसी तरह आप देखेंगे जैसा हमने शुरुआत में बताया था कि कुछ कुछ जगहों पे जो एज लिमिट है उसमें थोड़ा सा डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। हम आपको दिखा भी देते हैं एक दो जगह पे। जैसे ये आप देखिए पोस्ट, इसमें है दिल्ली सबॉर्डिनेट सर्विस सिलेक्शन में ही एमटीएस के लिए जो है पोस्ट, इसमें अगर आप देखेंगे तो 18 साल से लेकर के 25 वर्ष मांगा गया है। तो हर पोस्ट के लिए अलग अलग है, वो आप जब डिटेल में नोटिफिकेशन देखेंगे तो आप एक बार अच्छे से इसको क्लियर देख लीजिएगा। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। जो मुख्य मुख्य बातें रही हमने आपको बता दी है। और फिलहाल तो अभी जो इसकी लिंक है वो इनएक्टिव है, फिर भी मैं आपको वहाँ उसकी लिंक एक प्रोवाइड कर दूंगा। आप आठ तारीख को जा कर के वहाँ से लिंक जो है एक्टिवेट हो जाएगी, आप देख लीजिएगा। और इस जो वैकेंसी है इसका जो नोटिफिकेशन का ऑफिशियल लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो आपको बहुत ज़्यादा भटकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कोई सवाल होगा आपके मन में तो आप हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से पूछ सकते हैं, वहाँ पे मैं आपको हंड्रेड एंड टेन परसेंट रिप्लाई करूँगा। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल को बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। हम फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.